नमस्कार दोस्तों, asv knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, साल 2022 में भारत ने इंडियन नेवी के लिए एक project निकाला था जिसका नाम project 75i था, जिसके अंडर भारत दूसरे देशों से 6 डीजल इलेक्ट्रिक Submarine खरीदने वाला था। और इस project की शुरुआत में Russia काफ़ी इंटरेस्टेड था और भारत भी चाहता था कि हमें Russia ही अपनी Submarine दे, क्योंकि एक तो हम Russian Submarine को ऑपरेट करने के काफ़ी ज़्यादा यूज टू हो चुके हैं और दूसरा Russian submarines में भारत को ब्रह्मोस क्रूज मिसाइल को इंटीग्रेट करने का ऑप्शन मिल जाता है। और तीसरी और सबसे बड़ी वजह ये कि दूसरे देशों के मुकाबले Russian Submarine साइज में बड़ी होने के बाद भी काफ़ी कम नॉइज प्रोड्यूस करती है और उनके अंदर सोनार का साइज काफ़ी बड़ा होता है। ओवरऑल देखा जाए तो Submarine के मामले में Russian Submarine का मुकाबला नहीं है। लेकिन हुआ क्या कि एंड में आते आते Russia ने इस project से अचानक से खुद को विड्रॉ कर लिया। जी हाँ, तिरालीस हजार करोड़ के इस project से Russia ने अपने हाथ पीछे खींच लिए थे और इसके पीछे उस वक्त Russia की तरफ से ये कारण दिया गया था कि इस project की जो डेडलाइन है वो भारत ने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट रखी हुई है और हमें भारत को दिखाने के लिए प्रोटोटाइप भी बनाना पड़ेगा और ऊपर से सभी Submarine का कंस्ट्रक्शन भारत में होगा, जिस वजह से हमारा इस project पर कोई कंट्रोल नहीं रहेगा और अगर ये डेडलाइन पूरी नहीं हुई तो हमें ही इसकी पेनल्टी पे करनी पड़ेगी। ये बात तो हम भी जानते हैं। लेकिन हाल ही में Russia की तरफ से एक ऐसी खबर आई है जिसने इस पूरे मामले पर एक नया विवाद खड़ा कर दिया है। दरअसल Russia के कुछ media houses की तरफ से भारत पर यह आरोप लगाए जा रहे हैं कि Russia ने इस project से खुद को विड्रॉ नहीं किया था, बल्कि भारत ने Russia को जानबूझकर इस project से बाहर किया है। वो क्यों? दरअसल Russian media का कहना है कि भारत ने America के साथ एक CATSA नाम का agreement साइन कर रखा है और भारत को ये डर था कि अगर project 75i के tender को अगर Russia जीत गया और भारत ने Russia को इतनी बड़ी डील दे दी तो फिर America भारत से नाराज हो सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि शायद इस मामले में एस फोर हंड्रेड की तरह भारत को कोई फेवर ना मिले और भारत पर CATSA सैंक्शन इम्पोज हो जाए, जिसे देखते हुए भारत ने सोचा कि जब हमारे पास दूसरे ऑप्शन मौजूद है तो फिर हम इतनी बड़ी सिरदर्दी क्यों ले। इसलिए भारत ने जानबूझकर Russia के सामने इतनी डिफिकल्ट कंडीशन रखी थी कि Russia को ना चाहते हुए भी इस project से बाहर होना पड़ा था। लेकिन Russian media के इस क्लेम से सच्चाई कोसों दूर है, क्योंकि Russia को भारत की जिस शर्त से दिक्कत थी वो थी एआईपी टेक्नोलॉजी। दरअसल जब ये project लॉन्च किया गया था तब भारत ने इस project में एक कंडीशन भी रखी थी, जो कि ये थी कि जो भी देश भारत के इस project को पाना चाहते हैं उनके पास एआईपी यानी कि एयर इंडिपेंडेंट प्रपल्सन टेक्नोलॉजी होनी चाहिए और वो भी वर्किंग और अपडेटेड टेक्नोलॉजी, ना कि आउटडेटेड। अब आपको बता दें कि एआईपी टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी है कि अगर ये भारत को मिल जाती तो इसकी मदद से भारत चाहे तो अपनी Submarine का ऑपरेशनल टाइम कुछ हफ्तों से बढ़ाकर महीनों तक एक्सटेंड करने में कैपेबल हो जाएगा और भारत की Submarine काफ़ी लंबे समय तक पानी में रहकर अपने दुश्मनों की एक्टिविटीज़ को एनालाइज करती रहेगी और वक्त आने पर अपने दुश्मन पर हमला कर देगी। अब ये टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा क्रूशियल है कि जो देश Submarine मैन्युफैक्चर करने में एक्सपर्ट है उनके पास भी ये टेक्नोलॉजी नहीं है, जिस वजह से कई देश एआईपी कंडीशन की वजह से भारत की इस डील से पीछे हो गए, क्योंकि एआईपी टेक्नोलॉजी ना होने की वजह से वो वैसे भी भारत के इस project को हासिल नहीं कर पाते। और अब क्योंकि Russia के पास भी एआईपी टेक्नोलॉजी नहीं थी, यानी कि Russia भारत की एआईपी कंडीशन को फुलफिल करने में कैपेबल नहीं था, इसलिए Russia ने बहाना मारकर इस project पर काम करने से मना कर दिया था। यानी कि जो एलिगेशन Russian media द्वारा भारत पर लगाए जा रहे हैं वो सरासर गलत है और भारत का Russia को इस project से निकालने का कोई इंटेंशन था भी नहीं, क्योंकि हमारे पास जितने भी हथियार मौजूद है वो ज़्यादातर रशियन मेड है और हम Russia के ऊपर काफ़ी हद तक रिलाई भी करते हैं। तो हम ये बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे कि हम इस project से Russia को निकालें। अब बात करें अगर इस डील की, तो फिलहाल इस डील में जर्मनी और स्पेन ये दो ही देश भारत की इस Submarine डील में टिके हुए हैं और काफ़ी हद तक ये कयास लगाए जा रहे हैं कि शायद ये डील स्पेन की नवत्या नाम की नेवल ग्रुप कंपनी को मिल सकती है, क्योंकि इस कंपनी के पास एआईपी टेक्नोलॉजी भी है और वो भारत को ये टेक्नोलॉजी देने के लिए भी रेडी है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत सच में Russia को अपना Submarine project नहीं देना चाहता था या फिर नहीं? कमेंट करके ज़रूर बताना। और जाने से पहले asv knowledge channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।